हेलो वंक्षेन लवर वेलकम टू मैं चैनल हापेंग इविंग पर गान पॉइंट करके कहता है तुम उसे कैसे ले जा सकते हो शेंशाओ हाई तुरंत उसे काट देता है शेंशाओ हाई हापेंग के तरप अपना गान पॉइंट करके कहता है उनके तरप गान पॉइंट करना बंद करो हापेंग ए सुनकर डार्कली हसने लगता है शेंचाओ हाई ने यूविन को इशारा किया यूविन उनके तरब देखकर अपना सिर हिलाता है और जंगबजीया को ब्राइडल स्टाइल में कैरी करके उसे लेकर बाहर आ जाता है शेंचाओ हाई दूसरी गान सर्मन ल के तरह पॉइंट करके कहता है अब हम बात कर सकते है सर्मन लि कहती है आज किसी को मरना है और हम एब जानते है बस हम ड़ते नहीं है हम मरते हैं तो हमें परवन नहीं है क्योंकि हमारी प्रियोजन हमारा परिबर हमेशा के लिए सुरक्षित रहेगा तुम हो हमारे जीबन का काला अध्धाय हमें इसे यहां समप्त करना होगा ठीक है फिर मरो जो जान जी ने कहा इतना कहकर उसने गान के टिगर दबा दिया नही बाहर से जंगबई जिया चिला दी है वांग जी ने हापेंग के हाथ में गोली मार दी हाथ में गोली लगने के वज़े से हापेंग के गा बीच में जो जान जीन के सिर में गोली मार दी वो भी फर्ष पर गिर गए जैसे ही उसे गोली मारे जाते है लेकिन वो भी फर्ष पर गिर गई क्योंकि उनके सीने में भी गोली लगी है मॉम बांग जी चिलाते है और उसके पास भागते है इससे पहले कि वो कुछ कहता सर्मन ली ने अपने आखे बंद कर ली दूसरे और हापेंग अभी भी शेंशाव हाई को देख रहा है शेंशाव हाई भी अपने बेटे को देख रहा था शेंशाव हाई रो रहे थे हापेंग बांग जी के तरब देखकर एक डार्क इसमाइल देखकर कहता है गुड लग गुड लग अगर तुम वी वुशान को ढून सकते हो तो ढून लो एक कहकर हापेंग अपना आखे बंद कर लेता है और अपना अंतिम सास छोड़ता है 35 मिनिट पहले लेंचा शेंचाव हाई मेंशन छोड़ा था सवी लीविंग रूम में टेंशन में बैठे थे वो शेंचाव हाई और सर्मन ली के कॉल का इंतिजार कर रहे थे जिसके बाद वो अपना काम कर सकते है विंग बहुत ज़ादा बेचैन हो रहा था फू उपर जाना चाता था लेकिन वो नहीं जा पाए क्योंकि उसके मॉम उसे उपर नहीं जाने दे रही थी विंग चिरकर कहता है मॉम आप मुझे उपर जाने क्यों नहीं दे रहे हो बेबी वांग जी ने कहा विंग तुरंद उनके बाद को काट दिया विंग फिर से कहता है लेकिन मैं अपने कमरे में जा रहा हूँ ना क्रिस्टल जेंग सोचने लगती है उसे अपने आँखों के या फिर सभी के आँखों के सामने कैसे रखा जाए जब उसने विंग को देखभल करने के लिए कहा तब वो उसे देखकर आसानी से बता सकती थी के वांग जी बहुत ही जादा टेंशन में था हर जगा टाइट बोडी गार्ड भी है तुम गार्डमने कैसे जा सकते हो क्या तुम जानते हो सर्मन ली कुछ दिन पहले तुमारे लिए गार्डन में गुलाब किस सीट्स लगाई ही थी क्रिस्टल जैंग लिविंग रूम से गार्डन में उन गुलाब के ओर इशारा करते हुए कहा विंग कुछ देर सोचने लगता है नो डाउट वो गुलाब बहुत ही जादा पसंद करता है लेकिन अभी वो सिर्फ उपर जाना चाहता था और थोरी देर लेटना चाहता था विंग आहे भरते है क्रिस्टल जैंग कहती है प्लीस मेरे जिद्दी बेटे प्लीस हाँ कहो क्रिस्टल जैंग अपनी मन में प्रे करने लगती है विंग कहता है ठीक है मैं वहाँ जा रहा हूँ क्रिस्टल जैंग तुरंत कहा ठीक है ठीक है वहाँ जाओ विंग सोफे से उठकर बाहर गार्डन में चला गया क्रिस्टल जैंग उसे लीविंग रूम से देख सकती है वो उसके साथ वहां किसी को भेजना चाहती थी लेकिन सब ही अपस में बात कर रहे थे जिंग्यू अपने हस्बेंट के साथ कुछ गहरी डिसकाशन कर रहा था इसलिए उन्होंने दूसरों से कुछ नहीं कहा क्रिस्टल जैंग एक सार्वेंट को बुलाती है येस मैम एक सार्वेंट आकर कहा क्या तुम क्या क्रिस्टल जैंग कुछ भी कहने से पहले रुख जाती है और वो उस नौकर को पहचाननी की कोशिश कर रही थी क्योंकि इससे पहले उसने इस नोकर को कभी नहीं देखा था नोकर कहता है मैम क्रिस्टल जैंग कहती है क्या तुम यहां नए आए हो क्योंकि मैंने तुम्हें इससे पहले कभी नहीं देखा नोकर कहता है हाँ मैम मैं कल ही यहां जॉइन किया है क्या तुम मेरे बेटे को औरंज जूस दे सकते हो वो बाहर है वो हाँ क्रिस्टल जैंग विंग की तरप अपना फिंगर पॉइंट करके कहा हाँ मैं अभी उन्हें जूस दे देता हूँ ए कहकर वो नोकर तुरंद कीचेन में चला जाता है क्रिस्टल वांग जी और यूविन कहा गये है मैं उन्हें नहीं ढून सकता क्या तुमने उन्हें देखा लू इन जी ने पूछा यूविन भी उनके पीछे गया है क्रिस्टल जैंग ने कहा आपका क्या मतलब है कि वो भी शियो किन ने पूछा वांग जी शेंचाव हाई और सर्मन ली के पीछे गया है क्रिस को ने काहा जो चेंग कहता है लेकिन हमें एड्रेस नहीं पाता हर कोई बात चीत में बीजी हो जाता है और कृश्टल जैंग अब विंग को वहाँ से नहीं देख साकता था क्योंकि अभी उनके सामले लू जियन मीन बैठे थे कृश्टल ज्यांग ने सर्मन ली को फोन किया लेकिन उन्होंने फोन नहीं उठाया इसलिए वो भी बातचीत में ज्यादा मजगूल हो जाता है दूसरे और वो नौकर कीचेन से औरंज जूस ले लेता है और कुछ इस्ट्रोबिली लेकर बाहर गार्डन के तरब जाने लगता है दूसर लेकिन तुम इस तरब से क्यों जा रहे हो लिविंग रूम के उस तरब से गार्डन जाना शौट काट परता है दूसरे नौकर ने कहा आ ठीक है मैं यहां से जाता हूँ एक एकर वो नौकर दूसरे नौकर के जब आप सुने भी ना ही वहां से चला जाता है जब वो बाहर आता है वो अपने जेब से निकाब निकाल लेता है और उसे अपने चहरे पर पहन लेता है और विंग के ओर धीरे धीरे चलना शुरू करता है विंग उन गुलाब को देख रहा था और उन गुलाब की स्मेल को इनहेल कर रहा था और वाइडली मुस्कुराने लगता है लेक पोज़े से कोई कहता है यंग मास्टर विंग पीछे मुर कर कहता है हाँ उस नौकर कहता है ए आपका ओरंज्च जूस शुक्रिया विंग उस गिलस को ट्रे से लेने ही जा रहाता कि ताभी वलुक गया विठ उस नौकर के तरब तेज निगाह से देखता है वींग कहता है तुमने मास्ट क्यों पैना हुआ है नौकर कहता है यांग मास्टर मुझे कोल्ड हो गया है मैंने तुम्हें यहाँ पहले नहीं देखा क्या तुम यहाँ नए नौकर हो लेकिन मुझे लगता है कि हम पहले मिले है उस नौकर ने कहा, यंग मास्टर इसे पियो, मैम ने कहा आपके लिए ये बनाने के लिए, आप इस जूस को जल्दी से पी लो, फो नौकर फिर से कहता है, ओ, ओके, विंग ने कहा और ओरेंग जूस का गलास अपना हाथ में ले लिया, और उसे पी लिया, हेर वी गो, अब त ट्रे में रख दिया, लेकिन कौन सी मैडम ने कहा, क्या तुम हमारे परिवर के सबी लोगों के नाम नहीं जानते, विंग ने उलजान से पुछा, नहीं यंग मास्टर, मैं इसे पहले कैसे जान सकता हूँ, मैं काल ही जॉइन किया था, उस नौकर ने जबाब दिया, आचन के नाम कैसे नहीं जानते, हमारे हर मेंशन में जब नए नोकर, नोकरी में शामिल होते हैं, तो वो पहले दिन सबी के नाम सीखते हैं, तुमने इसे आभी तक कैसे नहीं सीखा, विंग ने टिंशन वाले आवाज में पूछा, आँ, ए मुझे लगता है, बच्चा भी अपन विंग ने अपना मुखोटा उतारते हुए कहा, विंग चौक गया, क्या वो वही इंसान नहीं है, जिसने कुछ दिन पहले हमारी मेंशन में खाना पहुचाया था, चलो बेबी, अब घर जाने का समय हो गया है, हमें इस बूरे बच्चे से भी छुटकारा पाना है, फिर हम अपने बच्चा पैदा करें सकते हैं, लिवो विन ने कहा, विंग को अभी हार तरफ पसिना आने लगा है, उसका सीर पहले से ही भारी हो गया है, उसे चक्र आ रहा है, वो मेंशन के अंदर जाने लगा है, लेकिन लिवो विन ने उसे रोका, और उसे कमर से पाकर लिया, व लिवो वेन के पाकर से खुद को छुराने के लिए स्ट्रागल करना शुरू कर देता है मॉम विंग चिकना चाहता था लेकिन उसके आवास धीमी हो गए वो तुमें नहीं सुन सकते और तुम पहले से ही बेहुश होने वाले हो इसलिए कोशिश मत करो और स्ट्रागल करना बंद करो लिवो वेन ने कहा विंग के आखों में आसु भर आए वो अंदर देखता है वो अभी भी बातचीत में बीजी है विंग ने जोड से रोया ना चाहते हुए भी वो धीरे धीरे अपना होश खोने लगा क्या तुम मेरे लिए आओगे क्या तुम हमारे बच्चे के लिए आओगे देर मत करो लंचा देर होने से पहले मुझे ढून लो विंग ने अपने मन में सोचा लंचान विंग एक सेकेंड में धीरे से कहा और बेहुश हो गया सचीत रहो लरको मैं वी वुश्यान को बाहर ले जा रहा हूँ लिवो विंग ने अपने आदमियों से अपने एरफोन के मध्धम से कहा हा मालिक उसके एक आदमी ने जबब दिया अब हमें फिर से हापेंग मेंशन देखाया जाता है लेंग जान हापेंग के बातों को सुनकर दंग रह जाता है वो अपने जगे से मूब भी नहीं कर पा रहा था हापेंग ने अपने आखे बंद करने से पहले जो कहा था उसे सुनकर लेंग जान पुरी तरह से शौक्ट हो जाता है बाहर से साइरेन की आवाज सुनाई देता है पुलिस और एम्बोलेंस एहा अल्रेडी पहुच चुका है इविन जब जंगबई जिया को लेकर बाहर आया था तब ही उसने पुलिस को कॉल करके बुला लिया था यूविन और जंग बै जिया पुलिस और एंबॉलेंस के साथ अंदर आते है जंग बै जिया चिककर सर्मन ली के तरब भागता है और कहता है मॉम फाइनली लेंजा हापेंग ने जो कहा उस खयाल से बाहर आ जाता है और हापेंग के पास आकर उसका कॉलर पकर कर उसे शेक करते हुए कहने लगता है क्या कहा तुमने दुबारा कहो हे उठो तुमने क्या कहा तब ही एंबॉलेंस से एक एंपलोई आकर हापेंग के नार्फ को चेक करने लगता है उसके हार्ट अल्रेडी बीट करना बंद कर दिया है सार्व वो मर चुका है एक एमपुलूई ने लेंजा से कहता है तभी उसे समय फोन बजने लगता है एक क्रिस्टल जैंग का कॉल था लेंजान कॉल उठा लेता है क्या? लेंजा अपने सेंटेंस पुरा नहीं कर पाया था तभी क्रिस्टल जैंग अपने क्राकिंग वोईस में कहती है हमें वी वुशयन कहीं नहीं मिल रहे है वोडी गट को एक नोकर बाहर बेहुश परा मिला किसी ने उसे ड्राग दे दिया वंग जी मेरे बेटे को ढूंडो क्रिस्टल जैंग ने फोन की दूसरी तरब से रोते हुए कहा वंग जी को लगता है वो अब सास नहीं ले सकता उसने कुछ नहीं कहा लेकिन फोन कर दिया वो जब बापास पीछे मोड़ता है उसने देखा कि कुछ लोग सर्मन ली को एम्बूलेंस के अंदर ले जा रहा है चिंता मत करो वो अभी भी सास ले रही है एक एम्बूलेंस एम्पलोई ने शेंशाओ हाई से कहा लेंचन को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो किस रस्ते पर जाए वींग या फिर अपने मौम के साथ तबही शेंशाओ हाई कहता है चिंता मत करो वो ठीक है और वो जल्दी ही पुरी तरह से ठीक हो जाएगा तुमारे मौम हमेशा कहती है अपने प्यार का रक्षा करो और तुमारे मौम का प्यार अभी भी जिंदा है और उसके पास है और वो ठीक हो जाएगा वी वुश्यान को ढूंडो शियो किन ने मुझे पहले ही मैसेज भेज़ा है जल्दी जाओ शेंशाव हाई ने कहा देरिन रस्ते पर ही है अगर तुम्हें जरूरत पड़ी तो तुम उसे बात कर लेना अब जल्दी जाओ यूविन ने कहा बांग जी तुरंत उस जगे से बाहर आ गया वो अपने कार के अंदर जाता है और उसे चलाने लगता है और उनके हेट बॉडी गाट को कॉल करता है फोन की दूसरी तरब से देरिन वांग कहता है बॉस लिविन या विल्लिंग में आ जाओ ये मेरी मेंशन से कुछ मीटर की दूरी पारी है वांग जी ने कहा ये जबॉस देरिन वांग जबाब देता है लेनजा ने कॉल कर दिया और अपने कार को फूल स्पीड में चलाना 20 मिनिट में वो लिविन या विल्लिंग के सामने पहुँच जाता है लिवो विन दूसरे मंजिल पर ठहरे है देरिन वांग पहले से ही दूसरे अदमियों के साथ मेंशन के सामने खरे थे लेनजान वागते होए कहता है चलो चलते है वहाँ पहुचने के बाद लेनजान दर दर्वाजा खूल जाता है और लेंजा अंदर चला जाता है खोजना शुरू करो अगर किसी को कुछ भी सास्पिसियस मिलता है तो हामें देखाना धैरेन वांग ने बाकी अदमियों से कहा सबने अपना सीर हिलाया और सब कुछ चेक करना शुरू कर देता है लेंजान विंडो के पास आ जाता है वो बहुत से अपने मेंशन साब सब देख सकता है जब उसने अपने आखें अपने मेंशन से हाटा कर विंडो के पास बली टेबिल पर देखता है वो एक फोन रखा है वो मेच के पास जाता है अचानक फोन बजने लगता है धैरेन वांग फोन उठाने ज का प्यार अब चला गया है फोन की दूसरी तरफ से लीवो वेन ने मजग में कहा लेंजान अपने मुठी कस्ट कर बंद कर लिया जब उसने लीवो वेन के मजग वाली आवास को सुना मेरा विश्वास कर जब मैं तुम्हें पक कर लूँगा मैं तुम्हें बहुत बेरा में से मारूंगा और एह मौत आसान नहीं होगी लेंजाने कहा वाँ मैं बहुत डरा हुआ हूँ और मैं काप रहा हूँ तुम जो करना चाते हो करो पहले मुझे उस बच्चे से चुटकारा पाना है तुम जानते हो तब हम एक हो सकते है लेंजान देरिन के तरब देखता है जो अभी भी लेंजान का पता लगाने की कोशिश कर रहा है मुझे ट्राक करना बंद करो कै क्या तुम्हारा डिवाइस साई सबी अलाग अलाग जगा नहीं देखा रहा है ओके गाइस तो इस पार्ट को में इस पार्ट को में एही एंड करती हूँ I hope कि आप लोग इसे बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहे हो Thank you for watching guys, bye bye